नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है anubha कपिल और स्वागत करती हूँ आप सभी का crazy cooking with anubha में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कुछ हेल्थी ड्रिंक्स जो इम्यूनिटी बूस्टर भी हमारे लिए है और कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम्स होती हैं जैसे कफ कोल्ड वगैरह को भी ठीक करने में काफ़ी कारगर है और आजकल के परिवेश में ये लेना बहुत ही ज़रूरी है। एक्सेस तो सभी चीज़ की हार्मफुल होती है, पर दिन में एक बार ये ज़रूर लेना चाहिए। तो आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी और आपके लिए हेल्पफुल भी होगी। तो फ्रेंड्स, इसके लिए पहला जो मैं बना रही हूँ इम्यूनिटी ड्रिंक, तो उसके लिए मैंने ये इंग्रेडिएंट्स इस तरह से लिए हैं। मैंने लिया है ये तुलसी के पत्ते, ये आप देखेंगे सभी हमारे हेल्पफुल इंग्रेडिएंट्स हैं इम्यूनिटी को बढ़ाने में। तो ये तुलसी के पत्ते हैं, थोड़े से लेंगे हम हल्दी, सौंफ, दालचीनी, काली मिर्च और ये अदरक। ठीक है, तो अभी सबसे पहले मैंने क्या करना है, थोड़ा सा अदरक और थोड़े से ये काली मिर्च, बस दो चार दाने काली मिर्च के। काली मिर्च की जगह आप सफ़ेद मिर्च भी ले सकते हैं। इनको एक बार हम पीस लेते हैं, मडल कर लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, इसको कर लिया है मैंने मडल और मैंने लिया है एक पैन में दो कप पानी, क्योंकि हम थोड़ी देर पकाएंगे तो ये पानी थोड़ा सा कम हो जाएगा पकने के बाद। और ये डाला मैंने। अब डालेंगे थोड़े से तुलसी के पत्ते और एक टेबल स्पून के लगभग सौंफ, छोटा सा एक दालचीनी का पीस और थोड़ी सी हल्दी। और बस अभी हमने क्या करना है, अभी अभी तो इसको हमें पहले पका लेना है थोड़ी देर के लिए। तो फ्रेंड्स, इसको अब हम उबलने देते हैं और अच्छे से पकाएंगे, इतना पकाएंगे कि ये जो है ना पानी थोड़ा सा रिड्यूस हो जाएगा। तो पहले इसमें उबाल आने देते हैं और इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें अच्छे से उबाल आ गया है और एक दो मिनट हो गए हैं उसको पकते हुए। और मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा गुड़। और यदि आप इसको बिना बिना मीठा चाहे बना सक, बना सकते हैं, यानी कि इसमें गुड़ ना डालना चाहें तो ना डालें, या तो फिर शहद डाल सकते हैं। अदरवाइज़ गुड़ या शहद किसी चीज़ को डाले बिना भी इसको पी सकते हैं। ये बिना गुड़ या शहद के, बिना मीठे के भी ये अच्छा लगता है। तो अब इसको मैं थोड़ा सा और पका देती हूँ और फिर मैं इसको छानूंगी और फिर बताती हूँ क्या करना है हमें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसको हम छान लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये ड्रिंक तैयार है। और अब इसमें मैं क्या मिलाने वाली हूँ, ये है मेरे पास नींबू का रस और इसमें मैं छोटा एक टेबल स्पून डाल रही हूँ नींबू का रस। चाहे तो डालिए, चाहे तो बिना नींबू के भी इसको पिया सकते हैं। और ये बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही बढ़िया है ये इम्यूनिटी की, इसको आप जरूर ट्राई कीजिए। अब बढ़ते हैं दूसरे ड्रिंक की ओर। तो फ्रेंड्स, अगले ड्रिंक के लिए मैंने ये इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। मैंने ली है सौंफ, थोड़ी सी सौंफ, ये छोटी इलायची, हरी इलायची बोलते हैं इसको, सफ़ेद मिर्च, और सफ़ेद मिर्च ना हो तो इसकी जगह काली मिर्च भी चल जाएगी, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा, दालचीनी, लौंग, थोड़े से पुदीने के पत्ते, हरे धनिया के पत्ते, कुछ तुलसी और कुछ तेज पत्ता। ठीक है, तो इन सबसे बनाते हैं अगला ड्रिंक। और इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने क्या करना है, अदरक और दो चार ये हरी मिर्च, ये हरी इलायची छोटे वाली और सफ़ेद मिर्च, इनको हम पहले एक जगह मडल कर लेते हैं, पीस लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये सब मैंने पीस लिया है और मैंने फिर से लिया है पानी, दो कप के लगभग मैंने पानी लिया और इनको मैं डाल देती हूँ इस पानी में। और अब डाल रही हूँ सौंफ, थोड़ा सा सौंफ, दालचीनी का टुकड़ा तोड़कर, एक तेज़पत्ता, कुछ हमारी ये तुलसी के पत्ते, थोड़ा सा हरा धनिया और ये पुदीने के पत्ते। ओके, और इन सबको डाल रख देते हैं हम गैस स्टोव पर पकने के लिए। तो फ्रेंड्स, इसको रख दिया मैंने गैस स्टोव पर, इसको ही पकने की इंतज़ार करते हैं। और फ्रेंड्स, इसमें उबाल आने लगा है और मैं इसमें लौंग डालना भूल गई थी, तो दो चार मैं लौंग बीच में डाल रही हूँ। और इसको अभी हमें पकाना है थोड़ी देर के लिए, मैं दो दो चार मिनट के लिए, दो चार क्या दो तीन मिनट के लिए पकाना है बस इसको। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये भी पक चुका है, अब इसको भी छान लेते हैं। और फ्रेंड्स, मैंने इसमें कुछ मीठा नहीं डाला है, यदि आप इसको मीठा चाहते हैं तो थोड़ा सा शहद या गुड़ इसमें डाल सकते हैं, शक्कर भी डाल सकते हैं। और इसको मैं छान लेती हूँ। ये ड्रिंक हमारा तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगला हेल्दी ड्रिंक बनाने के लिए मैंने लिया है दूध, एक कप दूध लिया है। यदि आप ज़्यादा बनाना चाहें तो ज़्यादा क्वांटिटी कर सकते हैं। और एक बड़ा टेबल स्पून लिया है मैंने बेसन और कुछ काली मिर्च। काली मिर्च की जगह आप सफ़ेद वाली मिर्च भी ले सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये ड्रिंक बहुत ही कारगर है, जैसे कोल्ड होता है, जुकाम नज़ले में, ये रात को पीकर सोने में बहुत ही ज़्यादा ये सूदिंग है, ये बहुत ज़्यादा आराम देगा। तो अब मैं इस ड्रिंक को बनाने कैसे बना रही हूँ मैं आपको बताती हूँ। तो इसके लिए मैंने एक पैन को रखा गैस स्टोव पर, उसमें डाला देसी घी। इसमें शुद्ध देसी घी ही डालना चाहिए और लगभग एक टेबल स्पून घी है। घी की मात्रा आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और ये जो बेसन है इसको मैं इसमें डाल दिया और पहले हम इसको अच्छे से भून लेंगे। गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसको पहले थोड़ा सा भून लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बेसन अच्छे से भुन गया है, ये बहुत जल्दी भुन जाता है, वैसे भी क्वांटिटी कम ही है इसकी। और फ्रेंड्स, ये एकदम ट्राइड एंड टेस्टेड हमारा ये नुस्खा है सर्दी जुकाम के लिए। और इसमें मैंने डाली पिसी हुई काली मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च डाल लीजिए, तीन चार काफ़ी हैं। और इतने में ही हम डालेंगे जितना दूध चाहिए। मैं एक कप बना रही हूँ, तो इस गर्म गर्म में ही हम डालेंगे दूध और इसको एक उबाल आने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें आ गया है उबाल, ये पक चुका है। और अब मैं गैस स्टोव की फ्लेम कर रही हूँ बंद। इसमें इसको हमें छानना नहीं है, इसको ऐसे ही पीना है। और हाँ, इसमें थोड़ा मीठा डालेगा। मीठा डालने के लिए इसमें हम डालेंगे गुड़ या शहद, लेकिन शर्त यह है कि इसको गुड़ डालने के बाद इसको उबालना नहीं है। उबाल आने के बाद ही इसमें जितनी आपको मिठास चाहिए उतना गुड़ डाल लीजिए। और गुड़ डालने के बाद इसको सिर्फ स्टर कर लीजिए अच्छे से, इसको उबालना मत, वरना दूध फटने का डर रहेगा। तो इसमें मैं डाल लेती हूँ थोड़ा सा गुड़ और इसको बस उतार लेती हूँ गैस स्टोव से। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने गुड़ डाल के इसको अच्छे से मिला लिया, गुड़ इसमें मिक्स हो चुका है। और अब मैं इसको एक कप में कर रही हूँ ट्रांसफ़र, कप में, गिलास में, किसी में भी। और इसको गरम-गरम ही पीने का फ़ायदा है। और इसको पीकर आप खुद ही महसूस करेंगे आपका कोल्ड कफ काफ़ी ज़्यादा रिलीफ आपको उसमें मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये ड्रिंक भी हमारा एकदम रेडी है।
तो लीजिए फ्रेंड्स, तीनों हेल्दी ड्रिंक्स बनकर तैयार हैं। ये डेफिनेटली इम्यूनिटी बूस्टर है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। आप बताइए तीनों में से कौन सा पसंद आया आपको और तीनों ही ट्राई कीजिएगा। और यदि आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और इतना ही करें तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को, ताकि मेरी सभी वीडियोस को आप एंजॉय कर सकें। तो फ्रेंड्स, मिलते रहेंगे इस तरह से नई नई वीडियोस के साथ। जल्दी मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए, तब तक के लिए stay happy, healthy and safe. Thank you friends, thank you so much.